GDP नाम तो सुना ही होगा, है ना, फुल फॉर्म भी सुनी होगी, Gross Domestic Product. बट क्या आप इसका सही में मीनिंग जानते हैं कि GDP होता क्या है? क्या आप ये जानते हैं कि GDP एक करेक्ट इंडेक्स ऑफ welfare है या नहीं? मतलब welfare मतलब बेनिफिट। क्या आप ये जानते हैं कि मतलब GDP अगर इंक्रीज हुआ तो हम ये मानेंगे कि उस पर्टिकुलर कंट्री में बेनिफिट हो गया या नहीं हुआ, है ना? तो यहाँ पर गाइज इसी चीज का सॉल्यूशन देने के लिए मैं आज ये वीडियो बनाकर आई हूँ और आपके सामने रख रही हूँ। जय Shri Shyam everyone, welcome to class 12 Grooming Education. This is Sakshi Dua is going to assist you in informing that GDP is a correct index of welfare or not. तो आइए बेटा बात करते हैं। This topic is from the unit National Income and related aggregates. तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा हम देखेंगे मीनिंग ऑफ GDP. अब GDP की फुल फॉर्म क्या है? GDP की फुल फॉर्म है G stands for gross, D stands for domestic, P stands for product. Okay, gross का मतलब क्या होता है बेटा? ग्रॉस का मतलब होता है टोटल, सम, ठीक है। डोमेस्टिक मतलब विद इन इंडिया, क्योंकि इंडिया हमारी डोमेस्टिक कंट्री है, तो डोमेस्टिक का मतलब मतलब वो वाली कंट्री है जिसमें हम रहते हैं, तो डोमेस्टिक मतलब विद इन इंडिया, इंडिया के अंदर, इंडिया की बाउंड्रीज के अंदर। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट यहाँ पे किसे बोला जा रहा है बेटा? यहाँ पर बोला जा रहा है output of final goods and services, final goods and services, ठीक है। तो यानी कि हम इसके ये चीजों से समझ सकते हैं कि GDP क्या है। GDP है कि जो total output final goods and services का प्रोड्यूस होता है एक इकोनॉमी के अंदर अंदर, ठीक है। टोटल आउटपुट जितना प्रोड्यूस हो रहा है एक इकोनॉमी के अंदर अंदर एक फाइनेंशियल ईयर में, एक फाइनेंशियल ईयर में। तो GDP बेटा जनरली आपको पता होगा कि हम वन ईयर का GDP कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो वन ईयर में जितना भी total final goods and services की प्रोडक्शन हो रही है इंडिया के अंदर अंदर, उसे हम क्या बोलते हैं? GDP, ठीक है। अब यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है फाइनल गुड्स। मैम ये फाइनल गुड्स क्या होते हैं? And services, final goods and services. देखिए बेटा, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में आता है कंज्यूमर ने जो गुड्स एंड सर्विसेज कंज्यूम करी, कंज्यूमर ने जो गुड्स एंड सर्विसेज कंज्यूम करी, जैसे अभी आप लोग क्या कर रहे हैं, अपना लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, पेन यूज़ कर रहे हैं नोट्स बनाने के लिए, रजिस्टर यूज़ कर रहे हैं नोट्स बनाने के लिए, बुक पढ़ रहे हैं, रीड आउट कर रहे हैं बुक में से कॉन्सेप्ट को। तो ये सब क्या है बेटा, कंज्यूमर गुड्स, जो कंज्यूमर्स यूज़ करते हैं, अल्टीमेटली हाउस होल्ड यूज़ करते हैं ना। Economics में हम कंज्यूमर को हाउस होल्ड भी बोलते हैं। तो जो goods and services household use कर रहे हैं, अभी आप मेरी सर्विस देख रहे हो, अभी आप मेरी सर्विस को यूज कर रहे हो, है ना। तो जो भी goods and services consumers consume करते हैं, यूज करते हैं, उन्हें क्या बोला जाता है बेटा, उन्हें फाइनल गुड्स बोला जाता है। अच्छा, दूसरा, अब अब बेटा प्रोड्यूसर की बात करेंगे, यानी कि प्रोड्यूसर भी तो कुछ गुड्स एंड सर्विसेज को यूज करता है ना प्रोडक्शन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्रोड्यूसर की कौन से गुड्स की बात कर रहे हैं, ड्यूरेबल गुड्स की, मतलब multiple use producer goods are included under final goods. अब ये मल्टीपल यूज प्रोड्यूसर गुड्स क्या है, देखो बेटा, प्रोड्यूसर गुड्स नाम से पता लग रहा है ना, वो वाले गुड्स जो प्रोडक्शन के काम आते हैं, ठीक है। और ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड की हम बात कर रहे हैं, मतलब हम उन वाले प्रोड्यूसर गुड्स की बात कर रहे हैं जो ईयर आफ्टर ईयर चलते रहेंगे, एक यूज पे वो खत्म नहीं होते, ठीक है। For example tractor farmer use कर रहा है फार्मिंग करने के लिए, तो क्या ट्रैक्टर बेटा एक ही बार यूज करने से खत्म हो जाता है? नहीं ना, फार्मर ट्रैक्टर से प्रोडक्शन ईयर आफ्टर ईयर तक करता रहता है, मतलब वो मल्टीपल टाइम्स अपने ट्रैक्टर को यूज कर सकता है और ट्रैक्टर एक प्रोड्यूसर गुड है, तो यानी कि ड्यूरेबल भी है और प्रोड्यूसर गुड भी है, तो ये वाली चीजें फाइनल गुड्स में इंक्लूड होती हैं। लेकिन वो वाले प्रोड्यूसर गुड्स जो एक ही बार में खत्म हो जाते हैं, जैसे रॉ मटेरियल, फर्टिलाइजर जो फार्मर ने यूज किया फार्मिंग करने के लिए, सीड्स जो यूज करी फार्मिंग करने के लिए, उसे वो दोबारा रीयूज नहीं कर सकता जो एक बार यूज हो गई है ना। तो उस टाइप के गुड्स होते हैं बेटा इंटरमीडिएट गुड्स। इंटरमीडिएट गुड्स यानी कि वो वाले प्रोड्यूसर गुड्स जो सिंगल यूज होते हैं, जो एक ही बार यूज होते हैं, उसके बाद रीयूज नहीं हो सकते, वो फाइनल गुड्स में नहीं आते। तो फाइनल गुड्स में सिर्फ वो वाले प्रोड्यूसर गुड्स आएंगे जो ड्यूरेबल हैं, जो मतलब लॉन्ग लाइफ रखते हैं, ठीक है। Like tractor used by a farmer, sewing machine used by a tailor. Sewing machine जो है उससे टेलर क्या कर पाता है, स्टिचिंग कर पाता है, स्टिचिंग कर पाता है और वो बार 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 यूज कर लेता है उस स्विंग मशीन को, है ना, एक बार में खत्म थोड़ी हो जाती है स्विंग मशीन। तो वो क्या है, ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड। अभी मेरा एग्जाम्पल लें तो ये जो डिजिटल बोर्ड है बेटा, ये डिजिटल बोर्ड भी क्या है, ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड है, because I am producing my services and for producing my services I am using the digital board. और ये जो डिजिटल बोर्ड है ये क्या है, ड्यूरेबल है। ऐसा तो नहीं है ना मैं आपको एक ही क्लास इस पे ले पाऊंगी और दूसरी क्लास मैं नहीं ले सकती इस बोर्ड पे, ये बार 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 क्या होता रहेगा, यूज होता रहेगा, सालों साल चलता रहेगा। तो ये जो डिजिटल बोर्ड है ये क्या है, ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड है, ठीक है। तो जितने भी ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड होते हैं वो सारे के सारे फाइनल गुड्स होते हैं। अब कुछ सर्विसेज भी होती है ना जो कंपनीज यूज करती हैं अपनी मेन सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, अपनी मेन सर्विस प्रोड्यूस करने के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल एडवर्टीजमेंट सर्विसेज।
एडवर्टीजमेंट सर्विसेज हो गई, लीगल फॉर्मेलिटीज कराने के लिए लॉयर की सर्विसेज हो गई, ठीक है। तो ये चार्टर्ड अकाउंटेंट की सर्विसेज लेनी पड़ती है कंपनी को ऑडिटिंग कराने के लिए अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की। तो ये सर्विसेज कंपनी खुद यूज कर रही है आगे अपनी सर्विस देने के लिए, आगे प्रोडक्शन करने के लिए, राइट। तो ऐसी सर्विसेज होती हैं हमारी, हमारी इंटरमीडिएट सर्विसेज, और उन्हें हम यूज नहीं करते फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में। फाइनल सर्विसेज वो होती हैं जो एक कंपनी प्रोवाइड कर रही है। अब जैसे ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी की बात करूं, ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी यानी कि हमारी एकेडमी की बात करूं, तो बेटा हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं एजुकेशनल सर्विसेज, ये फाइनल सर्विसेज हैं जिसमें हम डील कर रहे हैं, हम बच्चों को बेच रहे हैं ये सर्विस, है ना, या हम बच्चों को दे रहे हैं ये सर्विस, तो इट्स अ फाइनल सर्विस, ठीक है। लेकिन ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी ने जो चार्टेड अकाउंटेंट्स को पैसा दिया, क्यों दिया? ताकि उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ऑडिटिंग हो जाए। तो ये बेटा ये फाइनल, फाइनली हम ये कंज्यूमर को नहीं बेच रहे, ये तो हम अपने लिए करा रहे हैं कि ये कंपनी की नीड है, राइट। तो ये एक इंटरमीडिएट सर्विस होगी। लेकिन जो हम कस्टमर्स को सेल आउट कर रहे हैं service, that is the educational services, that is the main services of the grooming education, तो वो क्या है? Final services. तो फाइनल सर्विसेज यहाँ पे इंक्लूड होती हैं, इंटरमीडिएट सर्विस इंक्लूड नहीं होती है। मतलब कंपनी जो अपने किसी काम के लिए किसी पर्टिकुलर सर्विस को यूज कर रही है उसे इंक्लूड नहीं करते, वो इंटरमीडिएट सर्विस है। लेकिन कंपनी जो सर्विस अपनी कस्टमर्स को प्रोवाइड कर रही है उसे इंक्लूड किया जाता है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में। तो आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती हैं। कंज्यूमर जो गुड्स एंड सर्विसेज को यूज कर रहा है वो तो सारी की सारी। प्रोड्यूसर के एस्पेक्ट से गुड्स देखें तो only durable producer goods, durable producer goods. And companies जो सर्विसेज कंपनी अपने कस्टमर्स को फाइनली प्रोवाइड कर रही है, that is the final services, okay, that is included in final goods and services. तो GDP में हर कोई गुड या सर्विस इंक्लूड नहीं है, only final goods and services include होती हैं, ठीक है। कौन सी इंक्लूडेड नहीं होती है GDP को कैलकुलेट करते टाइम बेटा? Not included. So single use producer goods, single use producer goods.
Single use producer goods मतलब वो वाले गुड्स जो प्रोडक्शन के काम आते हैं लेकिन वो एक ही बार यूज होने के बाद खत्म हो जाते हैं, रीयूज नहीं हो पाते। जैसे सीड्स, सीड्स एक बार फार्मर ने यूज कर ली बेटा फार्मिंग करने के लिए, वो दोबारा उन सीड्स को यूज नहीं कर सकता जो उसने पहले यूज कर ली। तो ये है बेटा इंटरमीडिएट गुड्स। हम बेसिकली जो रॉ मटेरियल यूज करते हैं वो क्या होते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स, तो वो GDP में काउंट नहीं होते हैं। अब जैसे मैं एग्जांपल की बात करूँ, जो अभी इलेक्ट्रिसिटी यूज हो रही है इस क्लास को देने के लिए, ये इलेक्ट्रिसिटी भी एक इंटरमीडिएट गुड है क्योंकि ये अभी यूज हो गई और ये दोबारा यूज नहीं हो सकती, और ये अभी प्रोडक्शन को जनरेट करने के लिए यूज हुई है, प्रोडक्शन ऑफ सर्विस को जनरेट करने के लिए यूज हुई है, तो ये भी क्या है, इंटरमीडिएट गुड है। तो intermediate single use producer goods are not included. Services used by companies, service बेटा जो कंपनी खुद यूज कर रही है उसको इंक्लूड नहीं करते। जैसे एडवर्टीजमेंट सर्विसेज हो गई, कंपनी एडवर्टीजमेंट एजेंसी से जनरली अपनी एडवर्टीजमेंट्स करा लेती हैं, तो ये वाली सर्विस भी इंक्लूड नहीं होगी। कंपनी अपनी लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी कराने के लिए जो लॉयर को सर्विस दे दे, जो लॉयर को पैसा देती हैं, ठीक है, वो भी इंक्लूड नहीं होगा। कंपनी अपनी ऑडिटिंग कराने के लिए चार्टेड अकाउंटेंट को जो पैसा देती हैं वो भी इंक्लूडेड नहीं होता है। तो जो भी सर्विसेज चार्टेड अकाउंटेंट की ली कंपनी ने, सर्विसेज लॉयर की ली for getting the legal formalities done, in services को बेटा इंक्लूड नहीं किया जाता है GDP में। तो GDP में ध्यान रहे only final goods and services को इंक्लूड किया जाता है। तो I hope guys आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए एक और चीज़ यहाँ पर हम समझेंगे कि GDP, जैसे कि मैंने आपको बताया GDP क्या है, GDP है टोटल आउटपुट हमारी कंट्री में कितना प्रोड्यूस हुआ है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का एक साल में, वो होता है GDP. अब हम बात करेंगे कि GDP को हम एक्सप्रेस कैसे कर सकते हैं। बेटा GDP को एक्सप्रेस करने के दो तरीके हैं। एक तो हम आउटपुट के टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं, मतलब इन यूनिट्स, यूनिट्स में। जैसे अगर मैं बोलूं कि इंडिया में टेन थाउजेंड यूनिट्स की प्रोडक्शन हुई, लेट सपोज, ठीक है, तो GDP इंडिया में कितना है जनरेट हुआ, GDP इंडिया का जनरेट हुआ टेन थाउजेंड यूनिट्स। तो आप ऐसे भी GDP को एक्सप्रेस कर सकते हैं यूनिट्स में। अब मॉनेटरी टर्म्स में भी कर सकते हैं, मॉनेटरी टर्म्स और you can say market value. अब मैं बोलूं जैसे कि टेन थाउजेंड यूनिट्स प्रोड्यूस हुई हैं और एक यूनिट फाइव रुपीज़ की मार्केट में बिक रही है, तो मतलब GDP कितना जनरेट हुआ, GDP इंडिया का जनरेट हुआ इस टाइम पर ten thousand into five rupees, which is rupees fifty thousand. So fifty thousand rupees is the GDP of India. तो बेटा GDP को हम ऐसे भी डिफाइन करते हैं कि GDP क्या है, मार्केट वैल्यू है या मॉनेटरी टर्म्स में वैल्यू है, मॉनेटरी वैल्यू भी बोल सकते हैं आप इसको, किसकी, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की, total final goods and services की जो प्रोड्यूस हुई है हमारे इंडिया के अंदर अंदर। और GDP को जनरली वन ईयर के लिए कैलकुलेट किया जाता है।
ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट? आई होप क्लियर हुआ होगा। तो आइए देखते हैं मीनिंग GDP का। GDP stands for gross domestic product. GDP is the total monetary या market value of all the final goods and services. GDP क्या है? टोटल मॉनेटरी वैल्यू या टोटल मार्केट वैल्यू, जितनी भी total final goods and services produce हुई हैं कंट्री में, ठीक है, produced within a country's borders, जो कंट्री के बॉर्डर के अंदर अंदर final goods and services produce हुई हैं उनकी market value in a specific period of time. एक specific period of time, generally हम वन ईयर के लिए निकालते हैं ना GDP, ठीक है, हम चाहे तो वन मंथ के लिए भी निकाल सकते हैं, बट ये ज़्यादातर वन ईयर के लिए ही निकालती है बेटा हर कोई कंट्री, ठीक है। तो specific period of time means one year या वन मंथ, जिसके लिए भी आप निकाल रहे हो, मतलब पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम कुछ भी हो सकता है, one week, one month, one year generally, but ये वन ईयर का होता है। तो आई होप गाइज आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब आगे जो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है CBSE बोर्ड एग्जाम में आने के लिए, तो अब आगे देखेंगे बेटा, क्या GDP एक करेक्ट इंडेक्स ऑफ welfare है? अब ये welfare क्या होता है? welfare का मतलब होता है बेनिफिट। मतलब ये आपसे ये पूछ रहे हैं कि क्या जब किसी कंट्री का GDP इंक्रीज होता है तो क्या उस कंट्री में बेनिफिट हो जाता है, क्या उस कंट्री का welfare हो जाता है? तो आइए बेटा एक एस्पेक्ट से समझते हैं। ये ये बोल रहे हैं जैसे GDP का मतलब क्या है? आउटपुट, राइट। अगर मान लो आउटपुट ज्यादा प्रोड्यूस हुआ किसी पर्टिकुलर कंट्री में, आउटपुट ज्यादा प्रोड्यूस हुआ तो मतलब प्रोडक्शन ज्यादा हो गई, प्रोडक्शन ज्यादा हो गई, प्रोडक्शन के बाद ही तो चीजें बिकती हैं, यानी कि सेल्स भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, क्वांटिटी सोल्ड इंक्रीज होगी, तो क्या होगा, मतलब पैसा भी ज्यादा आएगा, इनकम भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज ज्यादा होगी, राइट। तो ये बोल रहे हैं क्या ये हर टाइम एप्लीकेबल है कि आउटपुट इंक्रीज तो सेल्स इंक्रीज तो इनकम इंक्रीज तो कंट्री का बेनिफिट हो गया? तो बेटा यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, नहीं, GDP is not a correct index of welfare. क्यों नहीं मैम? बहुत से पॉइंट्स है बेटा कि हम बोल सकते हैं कि GDP इंक्रीज हुआ तो ये जरूरी नहीं है कि कंट्री का welfare ही हुआ है। तो आइए देखते हैं वो पॉइंट्स वन बाय वन। सबसे पहले बात करेंगे बेटा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ GDP की। लेट सपोज GDP तो इंक्रीज हो गया, GDP वन लाख रुपीस से इंक्रीज हो गया, ठीक है, लेकिन इस वन लाख का जो डिस्ट्रीब्यूशन है लोगों के बीच में, जो ये इनकम जनरेट हुई है एक्स्ट्रा, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा लोगों के बीच में वो ही ठीक नहीं हुआ। वो डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? वो डिस्ट्रीब्यूशन ही बेटा अनफेयर है। अनफेयर डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है कि पुअर और पुअरर होते जा रहे हैं, रिच और रिचर होते जा रहे हैं, है ना। तो जो गैप है बेटा रिच एंड पुअर पीपल में, वो तो क्या होता जा रहा है, इंक्रीज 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 इंक्रीज। जबकि हमें क्या करना है, हमें अपनी कंट्री में इक्वालिटी लानी है, इक्विटी लानी है, यानी कि हमें ये जो गैप है ना रिच और पुअर पीपल में, ये कम करना है।
लेकिन हम अगर अपने GDP को ठीक से डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं कर रहे, मतलब जितना पुअर को शेयर जाना चाहिए उतना नहीं जा रहा, जितना रिच को जाना चाहिए उससे ऊपर रिच को जा रहा है, तो क्या हो रहा है जनरली जो पुअर एंड रिच का गैप है वो बढ़ता चला जा रहा है। पुअर तो बेटा और गरीब होता जा रहा है, रिच और अमीर होता जा रहा है। तो जो गैप है रिच एंड पुअर पीपल में वो इंक्रीज हो रहा है, रादर उसे डिक्रीज होना चाहिए। तो अगर डिस्ट्रीब्यूशन ही ठीक नहीं हुआ ना GDP का, तो अनफेयर हुआ है डिस्ट्रीब्यूशन, तो जो गैप है रिच एंड पुअर पीपल का वो बढ़ता चला जाएगा। तो हम कैसे कह दें कि GDP एक करेक्ट इंडेक्स ऑफ welfare है? हाँ, अगर इसको फेयर तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है तो हम कह सकते हैं कि जो गैप है रिच एंड पुअर पीपल में वो कम हो रहा है, इक्विटी आ रही है इकोनॉमी में, राइट। तो हम कह सकते हैं कि बेनिफिट है। लेकिन पॉसिबिलिटी तो ये भी है ना कि उसका डिस्ट्रीब्यूशन ही ठीक से नहीं हुआ है। GDP सिर्फ बढ़ना ही बेटा वेलफेयर नहीं है कंट्री के लिए। GDP का जितना वो बड़ा है पोर्शन, उसका डिस्ट्रीब्यूशन भी अच्छे तरीके से होना ये भी बहुत मैटर करता है कंट्री के वेलफेयर के लिए, ठीक है। तो वेलफेयर सिर्फ तभी जनरेट होता है जब फेयर डिस्ट्रीब्यूशन किया गया हो GDP का। नेक्स्ट बेटा, <clears throat> नेक्स्ट नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज या जिसे हम नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस भी बोलते हैं। अब बहुत सी एक्टिविटीज ऐसी होती है जो हम पैसा कमाने के लिए नहीं करते। बढ़िया एग्जाम्पल कौन है? बढ़िया एग्जाम्पल है हमारी मदर। हमारी मदर बेटा हमारे लिए खाना बनाती है daily, she cooks food for us, she washes our utensils, हमारे जो बर्तन हैं वो वॉश करती हैं, हमारे जो कपड़े हैं वो वॉश करती हैं, है ना। तो सोचो वो हमें कितना बेनिफिट दे रही है ना, कितना वेलफेयर दे रही हैं। लेकिन क्योंकि वो पैसा नहीं चार्ज कर रही उसके लिए, वो क्यों कर रही हैं? क्योंकि वो हमें प्यार करती हैं। तो ऐसी एक्टिविटीज को हम क्या बोलते हैं? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज या नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस। अब इससे क्या हो रहा है? वेलफेयर तो जनरेट हो रहा है ना, जैसे मैंने आपको आपकी मदर का एग्जाम्पल दिया, वेलफेयर तो कितना ज़्यादा जनरेट हो रहा है, कितना हमारा बेनिफिट हो रहा है। यही अगर हमारी मदर हमारे लिए खाना ना बनाए तो हमारी आधी सैलरी तो बेटा बाहर से ढाबे से खाना खाने में या रेस्टोरेंट से खाना खाने में निकल जाएगी। दूसरी चीज़ वो भी चलो कोई बात नहीं, दूसरी चीज़ क्या है, हेल्थ भी ठीक नहीं रह पाएगी क्योंकि हम बाहर का खाना खा रहे हैं और बाहर का खाना अनहाइजीनिक होता है, जिसकी वजह से हमें हेल्थ में प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाएंगी, कोई ना कोई बीमारी लग जाएगी, है ना। तो हमारा बेनिफिट डिटोरिएट ही हो जाएगा अगर हमारी मदर हमारे लिए खाना नहीं बनाती है। तो कहने का मतलब क्या है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज वेलफेयर को जनरेट कर रही हैं, राइट, हमारे बेनिफिट को जनरेट कर रही हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि GDP को जब हम कैलकुलेट करते हैं ना, तो हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज को कंसीडर ही नहीं करते। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि जब हम GDP को कैलकुलेट कर रहे हैं, हम उन एक्टिविटीज को ही नहीं कंसीडर कर रहे जो वेलफेयर जनरेट कर रही हैं, तो हम कैसे कहते हैं कि GDP एक करेक्ट इंडेक्स है वेलफेयर जनरेट करने के लिए? GDP एक करेक्ट इंडेक्स है वेलफेयर का, जबकि GDP उन्हीं एक्टिविटीज को काउंट नहीं कर रहा है जिससे वेलफेयर जनरेट हो रहा है। So GDP is not a correct index of welfare. Next बेटा, ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन। अब लेट्स सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, एक फैमिली है, एक फैमिली है, राम उसका ब्रेड अर्नर है, मतलब राम ही है जो अल्टीमेटली अर्न करता है फैमिली के लिए, ठीक है। और उसके तीन बच्चे हैं, three children Ram is having, ठीक है। तो राम की सैलरी है बेटा टेन थाउजेंड इस टाइम, ओके। अब राम की सैलरी बढ़ के ट्वेल्व थाउजेंड हो जाती है, ओके, लेकिन इसके पांच बच्चे और हो जाते हैं, एट चिल्ड्रन, यानी कि पहले तीन बच्चे इस पे डिपेंडेंट थे, अब आठ बच्चे इस पे डिपेंडेंट हैं। तो अब सोचो राम की जो इनकम इंक्रीज हुई है टू थाउजेंड से, उससे क्या राम को फायदा मिलने वाला है? आपको लग रहा है राम का बेनिफिट हुआ है? नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसकी पॉपुलेशन, क्योंकि उसकी फैमिली का साइज ज्यादा बढ़ गया उसकी इनकम के साइज से, है ना, तो उसे कोई फायदा नहीं हुआ। तो ऐसे ही बेटा कंट्री के साथ भी है, कंट्री की इनकम ही तो है, जैसे राम की इनकम है ऐसे कंट्री की इनकम है GDP. अब GDP मान लो ग्रोथ हुई है GDP की टेन परसेंट से, टेन परसेंट से GDP इंक्रीज हुआ है कंट्री का, लेकिन जो उस कंट्री की पॉपुलेशन है, यानी कि वो लोग जो GDP पे डिपेंड है, वही बेटा फिफ्टी परसेंट इंक्रीज हो गई। तो अब आपको क्या लगता है एक कंट्री का बेनिफिट हुआ है कि उसकी इनकम तो खाली टेन परसेंट से इंक्रीज हो रही है, लेकिन जो उसकी पॉपुलेशन है, उसमें रहने वाले लोग हैं, वो फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो गए हैं। तो यहाँ पर आप यहाँ पे ये बताओगे बेटा कि अगर ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन ज्यादा है ग्रोथ ऑफ GDP से, तो हम ये नहीं बोल सकते कि कंट्री का बेनिफिट हुआ है, कंट्री का कोई वेलफेयर उससे नहीं हुआ है। Next, composition of GDP. Composition का मतलब क्या होता है? किन किन चीजों से GDP बना हुआ है। तो अगर मैं बोलूं कि इंडिया का GDP इसलिए इंक्रीज हुआ क्योंकि इंडिया में ड्रग्स की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, अल्कोहल की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, ठीक है, वॉर मटेरियल यानी कि पिस्टल्स, राइफल्स, इनकी प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, तो आप क्या बोलोगे कि मैम बहुत अच्छा हुआ, इंडिया का वेलफेयर जनरेट हो गया, क्योंकि इंडिया में ड्रग्स की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, सिगरेट्स की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, अल्कोहल की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, वॉर मटेरियल्स की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, राइफल्स, पिस्टल्स, गन्स, इनकी प्रोडक्शन ज्यादा हुई है। तो बेटा जब प्रोडक्शन इंक्रीज इस वजह से हुई है क्योंकि हम क्योंकि हम फालतू के प्रोडक्ट्स को जनरेट कर रहे हैं जो वेलफेयर जनरेट ही नहीं करेगा, तो उस टाइम पे कॉम्पोजिशन ही अगर GDP का फेवरेबल नहीं है तो हम कैसे कह दें कि GDP का इंक्रीज होना एक वेलफेयर है कंट्री के लिए। So GDP is not a correct index of welfare. Next बेटा अब हम बात करेंगे एक्सटर्नैलिटीज की।
अब ये एक्सटर्नैलिटीज क्या होता है? एक्सटर्नैलिटीज होता है कि कोई काम किसी एक पर्सन ने किया लेकिन उस काम का बेनिफिट किसी दूसरे पर्सन को मिला। फॉर एग्जाम्पल, गवर्नमेंट ने पार्क्स बनवाए हैं। अब गवर्नमेंट ने जो पार्क्स बनवाए हैं बेटा, उससे बेनिफिट तो हम लोगों को हो रहा है कि हम वहां पे जा सकते हैं, अपने फ्रेंड्स से बातें कर सकते हैं, वहां पे एक्सरसाइज मशीन्स है, वहां एक्सरसाइज कर सकते हैं, वहां वॉक कर सकते हैं, अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं, वहां फ्रेश एयर ले सकते हैं पार्क में जाके, राइट। तो बेनिफिट तो हम लोगों को हो रहा है, लेकिन वो काम किया किसने? काम तो गवर्नमेंट ने किया। तो ये क्या है? ये एक एक्सटर्नैलिटी है कि काम तो गवर्नमेंट ने किया लेकिन उसका बेनिफिट दूसरे लोगों को, यानी कि लोगों को मिल रहा है, पीपल को मिल रहा है। तो ये है एक एक्सटर्नैलिटी। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। ये बेटा एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी भी थी, ध्यान से सुनिए। एक होती है पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी, एक होती है नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी। ओके, दो टाइप की एक्सटर्नैलिटीज होती हैं। पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी वो होती है बेटा जिस काम को किया किसी ने लेकिन उसका बेनिफिट किसी दूसरे को मिल गया, ठीक है, that is called positive externality. एक होती है नेगेटिव, लेकिन जिसको बेनिफिट मिला ना उसको कुछ रिटर्न में देना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एक होती है बेटा नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी। नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी क्या होती है? किसी ने काम किया लेकिन उसका एडवर्स इफेक्ट, गलत इफेक्ट किसी दूसरे के ऊपर पड़ गया, ठीक है। मान लो कार कोई ठीक से नहीं चला रहा था और दूसरे का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, तो दूसरे पर्सन को तो इसकी वजह से जो कार ठीक नहीं चला रहा था, ये जो ड्राइवर गलत चला रहा था, उसकी वजह से लॉस हुआ ना, एक्सीडेंट हो गया उस पर्सन का, दूसरे पर्सन का, क्योंकि ये पर्टिकुलर कार ठीक से नहीं चला रहा था। तो यहाँ पर ये है बेटा नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी। और जिस पर्सन का अब एक्सीडेंट हुआ है उसको इस कार चलाने वाले से, ड्राइवर जो गलत चला रहा था उससे कुछ नहीं मिला, कुछ पेनल्टी वगैरह इसको नहीं इम्पोज हुई इस कार ड्राइवर को जिसने गलत कार चलाई, ठीक है। तो ये होता है बेटा negative externality. Basically positive externality क्या है? ये वेलफेयर को इंक्रीज कर रहा है, राइट। और नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी क्या कर रहा है बेटा? वेलफेयर को डिक्रीज कर रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है कि GDP को कैलकुलेट करते टाइम ना तो हम पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज को कंसीडर करते हैं, ना हम नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज को कंसीडर करते हैं। तो आप यहाँ पे देख लो कि जबकि ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी है ये वेलफेयर को अफेक्ट कर रही है, पॉजिटिव वेलफेयर को इंक्रीज कर रही है, नेगेटिव वेलफेयर को डिक्रीज कर रही है। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि GDP को कैलकुलेट करते टाइम जब वो वाली एक्टिविटीज को ही नहीं कंसीडर किया जा रहा जो वेलफेयर को इंक्रीज कर रही हैं या डिक्रीज कर रही हैं, तो हम कैसे कह दें कि GDP एक करेक्ट इंडेक्स ऑफ वेलफेयर है, right. So GDP is not a correct index of welfare.
नेक्स्ट बेटा, अब हम देखेंगे क्वेश्चन। देखो हॉट क्वेश्चन मैं ये नहीं बोलूंगी कि हम एंड के लिए रखेंगे, हॉट क्वेश्चन भी हम साइड बाय साइड करते हुए चलेंगे, सैम्पल पेपर के जो क्वेश्चंस होते हैं हम साइड बाय साइड करते हुए चलेंगे, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको मेरी एक प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि लेवल ऑफ क्वेश्चन इस बार CBSE ने इंक्रीज कर दिया है। लेवल मतलब इस बार क्वेश्चन एडवांस लेवल का आने वाला है बेटा, बहुत सिंपल नहीं आएगा, तो ध्यान रखिए हमें प्रेपरेशन भी उसी हिसाब से करनी है। तो हम स्टार्टिंग से ही कॉन्शियस रहेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ डील करेंगे, ठीक है, जिससे हमारा लॉजिक और हमारी रीजनिंग और ज़्यादा स्ट्रांग होती चली जाएगी। आपको अगर इसके बारे में नहीं पता तो बेटा चैनल पे हमारी वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं, level of question paper change इस नेम से, ठीक है। अब <clears throat> अब GDP से हॉट क्वेश्चन कैसा आ सकता है बेटा? क्वेश्चन कुछ इस तरीके का आता है कि प्रोडक्शन होने लग गई इस चीज़ की, तो बताओ GDP इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ और लोगों के वेलफेयर पे कैसे इफेक्ट पड़ा, लोगों को बेनिफिट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो आपको जैसे कि मैंने बताया GDP है क्या, GDP जनरली आउटपुट ही तो है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का, आउटपुट ही तो है। तो अगर आउटपुट इंक्रीज होगा तो डेफिनेटली GDP भी इंक्रीज होगा, यानी कि किसी चीज की प्रोडक्शन इंक्रीज होगी तो किस तो मतलब GDP भी इंक्रीज होगा। और अगर आउटपुट डिक्रीज होगा मतलब किसी चीज की प्रोडक्शन डिक्रीज होगी तो GDP भी डिक्रीज होगा। और वेलफेयर होगा या नहीं होगा ये तो आपकी कॉमन सेंस ही बता देगी, ठीक है। तो आइए देखते हैं बेटा इस टाइप के क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन, सो यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं। Government incurs expenditure to popularise yoga among the masses. Masses मतलब यहाँ पे क्या होता है बेटा? पीपल, पीपल को बोलते हैं मासेस, ठीक है। ये क्या बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट खर्चा कर रहा है, एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा करना, किस लिए खर्चा कर रहा है? पॉपुलराइज करने के लिए योगा को अमंग द पब्लिक. मतलब गवर्नमेंट खर्चा कर रही है लोगों को एनालाइज कराने के लिए, लोगों को विश्वास दिलाने के लिए कि योगा बहुत ज़रूरी है, ठीक है, इससे आप फिट एंड फाइन रह सकते हैं, तो योगा क्लासेस लें, ठीक है। योगा क्लासेस को मतलब प्रमोट कर रही है कहीं ना कहीं। Analyse its impact on GDP, GDP पे इसका इंपैक्ट बताओ, and welfare of the people, लोगों के वेलफेयर पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है और कंट्री के GDP पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। देखिए बेटा अब हम इसको समझते हैं, इसके आंसर को। आपको क्या लिखना है, देखो जब गवर्नमेंट लोगों को योगा की इंपॉर्टेंस बता रही है तो ऑफ कोर्स योगा योगा क्लासेस की लोग क्या करेंगे, डिमांड करेंगे। तो demand for yoga classes will increase, right. अब डिमांड इंक्रीज होगी तो ऑफ कोर्स योगा क्लासेस की प्रोडक्शन इंक्रीज होगी, है ना। मतलब जो योगा टीचर्स हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे, वो सर्विसेज अपनी ज़्यादा देने लगेंगे इकोनॉमी में। तो <clears throat> yoga classes तो योगा क्लासेस की प्रोडक्शन होना मतलब योगा क्लासेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी हमारे कंट्री में, राइट। तो योगा क्लासेस बढ़ जाएंगी तो बेटा क्या होगा, क्योंकि आउटपुट जनरेट हुआ है तो GDP भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज। अब जब लोग योगा क्लासेस अटेंड करेंगे तो ऑफ कोर्स welfare होगा ना। welfare क्यों होगा? देखो आजकल सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों को डिप्रेशन की है कि वो खुश नहीं रह पाते। तो योगा क्लासेस एक योगिक एक्सरसाइजेस जो हैं उससे क्या होता है बेटा, हमारे अंदर एक डोपामीन रिलीज होता है, डोपामीन हार्मोन, जो कि हमारी हैप्पीनेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, है ना। तो लोगों में हैप्पीनेस आने लगेगी, डिप्रेशन की प्रॉब्लम से वो लोग साइड हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा, वो हेल्दी रहने लगेंगे मेंटली भी और फिजिकली भी, ठीक है। जो हमारे अंदर लेजीनेस की प्रॉब्लम रहती है वो दूर हो जाएगी, आप एक्टिव हो जाएंगे, आपका माइंड एक्टिवली वर्क करेगा, आपकी कंसंट्रेशन पावर बढ़ जाएगी, आपके जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं वो भी क्या रहेंगे, प्रोटेक्टेड रहेंगे। प्लस जैसे मान लो आपका डाइजेस्टिव इश्यूज हैं अगर, तो वो ठीक हो जाएंगे, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से वर्क करने लगेगा। एक्सक्रीटरी सिस्टम से रिलेटेड अगर कुछ इश्यूज हैं तो वो ठीक हो जाएंगे, है ना। तो योगिक एक्सरसाइजेज बेटा हर चीज़ का सोल्यूशन है इसमें। आपका वेट अननेसेसरी बहुत ज़्यादा हाई है तो आप वेट मैनेजमेंट कर सकते हैं इससे, योगा से, राइट। तो आपका वेट भी कंट्रोल हो जाएगा, वेट मैनेजमेंट भी आप कर सकते हैं। तो इससे लोगों का welfare क्या होगा, बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। जब लोग हेल्दी रहेंगे फिजिकली भी मेंटली भी, तो वो अपने काम पे ज़्यादा ध्यान देंगे, अपने ऑफिस में ज़्यादा ध्यान देंगे, या कोई बिजनेस या कोई बिजनेस कर रहे हैं तो अपने बिजनेस पे ज़्यादा अच्छे से ध्यान दे पाएंगे, और प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी उनकी, इंक्रीज हो जाएगी। मतलब वो अगर कोई सर्विस दे रहे हैं तो ज़्यादा अच्छे से अपनी सर्विस दे पाएंगे, कोई गुड सप्लाई कर रहे हैं तो ज़्यादा अच्छे से गुड वगैरह बनाकर सप्लाई कर पाएंगे। तो प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी बेटा, जो अल्टीमेटली उनको काफ़ी हेल्प करने वाली है अपना welfare इंप्रूव करने में। तो लोगों का welfare बहुत अच्छे से जनरेट हो जाएगा। तो आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो कि है sale of petrol and diesel cars is rising particularly in big cities. क्या बोल रहे हैं कि सेल पेट्रोल की और डीजल कार्स की बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है बिग सिटीज़ के अंदर। तो यानी कि बेटा सेल बढ़ी है तो इसका मतलब प्रोडक्शन बढ़ी होगी ना, क्योंकि सेल बढ़ी है तो उसको मीट करने के लिए जो डिमांड आ रही है उसको मीट करने के लिए प्रोडक्शन भी तो बढ़ानी पड़ेगी ना पेट्रोल एंड डीजल कार्स की। आगे क्या बोला जा रहा है, analyse its impact on GDP and welfare. तो GDP तो हमें सिंपल आउटपुट से देखना है। तो यहाँ पर बेटा जैसे कि बोला जा रहा है कि sale of petrol and diesel cars increase हुई है, तो इसका मतलब प्रोडक्शन भी सेल मतलब प्रोडक्शन भी इंक्रीज हुई है पेट्रोल एंड डीजल कार्स की, right. Production of petrol and diesel cars.
increase, right. तो प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ है यानी कि आउटपुट इंक्रीज हुआ है, तो इसका मतलब GDP क्या हुई है, इंक्रीज हुई है। अब welfare की अगर बात करें तो welfare, welfare बेटा यहाँ पे अब हम बात करेंगे, देखो एक तो पर्सनल, मतलब आपने कार खरीदी, आपका पर्सनल welfare तो इंक्रीज हो गया। कैसे? कि आपको बड़ा कंफर्ट लेवल लगता है, अब आप धूप में भी कहीं पे भी जा सकते हो, आपको डस्ट भी नहीं लगती है, you are protected from the dust, pollution, है ना। तो यहाँ पे आपका पर्सनल welfare तो काफ़ी अच्छे से जनरेट हुआ कि आप कम्यूट करने में आपको इजी हो जाता है, ऑफिस से घर या घर से ऑफिस, ट्रिप्स मारने में इजी हो जाता है, राइट। तो पर्सनल लेवल पे बात करें तो welfare इंक्रीज हुआ, लेकिन जब ज़्यादा लोग कार्स ले लेते हैं तो पोल्यूशन भी तो क्रिएट होता है ना इकोनॉमी में। पोल्यूशन क्रिएट होता है तो पोल्यूशन की वजह से स्किन डिसीज वगैरह, रेस्पिरेटरी डिसीज वगैरह फैलती हैं इकोनॉमी में। तो इससे अगर सोसाइटी का welfare देखें ना बेटा, तो सोसाइटी का welfare क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आपने इसका आंसर देना है। जितना ब्रॉड होके आप आंसर दोगे, अपने माइंड को ब्रॉड करके, उतना अच्छा रहता है बेटा। नेक्स्ट, सपोज अ बैन, बैन मतलब बंद कर देना, a ban is imposed on consumption of tobacco, मतलब गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया है कंजम्पशन ऑफ टोबैको पे कि टोबैको कोई कंज्यूम नहीं कर सकता, अब टोबैको कोई यूज नहीं कर सकता है। Show its impact on GDP and welfare. अब इसका इंपैक्ट हमें बताना है GDP और welfare पे। देखिए बेटा, जब टोबैको की कंजम्पशन को बैन कर दिया तो अब लोग उसे नहीं खरीदेंगे, जब उसकी सेल, जब उसकी डिमांड ही कम हो जाएगी तो आउटपुट भी क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगी टोबैको प्रोडक्ट्स की, प्रोडक्शन ऑफ टोबैको वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यहाँ पे टोबैको की प्रोडक्शन कम हुई तो यानी कि आउटपुट क्या हो गया बेटा, आउटपुट कम, आउटपुट कम तो इसका मतलब GDP कम हो जाएगा। तो इकोनॉमी का GDP कम हो जाएगा क्योंकि प्रोडक्शन ऑफ टोबैको प्रोडक्ट्स क्या हो गए, कम हो गए। ठीक है, अब बात करेंगे बेटा welfare की। अब यहाँ से लोगों का जो welfare है वो इम्प्रूव हो जाएगा या आप बोल सकते हो एनहांस हो जाएगा। ठीक है, क्यों एनहांस हो जाएगा कि जो लोग पहले, पहले बहुत ज़्यादा टोबैको कंज्यूम कर रहे थे और अपनी हेल्थ को डिटोरिएट कर रहे, कर चुके थे और अपनी हेल्थ को डिटोरिएट कर चुके थे, मतलब ख़राब कर चुके थे, अब धीरे धीरे उनको जब टोबैको नहीं मिलेगा कंज्यूम करने को, धीरे धीरे उनकी हेल्थ क्या हो जाएगी, इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी, राइट। तो लोगों का welfare बेटा इंक्रीज हो जाएगा। Next, India's GDP is expected to expand 7.5% in 2024 to 2025, World Bank.
तो बेटा ये रिपोर्ट किसकी है? वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है। वर्ल्ड बैंक ने क्या स्टेटमेंट दिया है कि इंडिया का जो GDP है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 7.5% से एक्सपैंड हो जाएगा 2024 टू 25 के ईयर में। एक बार रिकॉल कर लेते हैं, India's GDP is expected to expand 7.5% in 2024 to 2025, World Bank. तो वर्ल्ड बैंक की ये स्टेटमेंट दे रखी है। आगे क्या पूछा हुआ है? Does the given statement mean that welfare of people of India increase at the same rate? क्या आपको लगता है कि जैसे वर्ल्ड बैंक ने बोला कि इंडिया का GDP इंक्रीज हो जाएगा 7.5% से 2024 टू 25 में, तो क्या आपको लगता है कि जैसे ही ये GDP इंक्रीज होगा तो लोगों का वेलफेयर भी इंक्रीज हो जाएगा इंडिया में? ठीक है, सेम रेट से कमेंट करें। तो यहाँ पर अगर मैं बोलूं आपसे इनडायरेक्टली यही तो पूछा गया है ना बेटा कि अगर GDP इंक्रीज होता है तो वेलफेयर भी इंक्रीज होता है या नहीं। तो इनडायरेक्टली क्वेश्चन तो आपसे यही पूछ रहा है कि इस GDP a correct index of welfare और नॉट। तो यहाँ पर आपको वही आंसर्स, वही सारे पॉइंट्स लिखने हैं जो मैंने आपको बताए थे। लेट सपोज इसमें ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो जाती है, ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन ही 50% हो जाती है, यानी कि ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन तो ज्यादा है ग्रोथ ऑफ GDP से, राइट। तो हम कैसे कहते हैं GDP एक करेक्ट इंडेक्स ऑफ वेलफेयर है? मोर ओवर GDP में ना तो हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज को कंसीडर करते हैं, ना हम एक्सटर्नैलिटीज को कंसीडर करते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, राइट। और क्या पता ये जो GDP बढ़ेगा इसका कॉम्पोजिशन ही खराब हो। ये इसलिए बढ़ा है क्योंकि इंडियन इकोनॉमी में पिस्टल्स की, राइफल्स की, टोबैको प्रोडक्ट्स की, सिगरेट्स की, अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स की प्रोडक्शन ज़्यादा इंक्रीज हुई है। तो भी हम बोल सकते हैं कि GDP कोई कि इससे कोई वेलफेयर जनरेट होने वाला नहीं है, यानी कि कॉम्पोजिशन ऑफ GDP. या हम ये भी बोल सकते हैं कि ये जो GDP एक्सपेंड होगा अगर ये अनफेयर डिस्ट्रीब्यूट हो गया, मतलब ये इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हुआ है कि पुअर और पुअरर होते जा रहे हैं, रिच और रिचर होते जा रहे हैं, मतलब इसका डिस्ट्रीब्यूशन ही ठीक नहीं हुआ है, अनफेयर हुआ है, तो भी ये वेलफेयर को जनरेट नहीं करेगा। तो मतलब वो सारे के सारे बेटा 5 टू 6 पॉइंट्स जो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाए हैं वीडियो के, वो आपको यहाँ पे इस स्टेटमेंट से लिंक करते हुए आपको लिखने हैं। नेक्स्ट आपको लिखने हैं। तो I hope guys आपको ये सब चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि किस टाइप का GDP पे क्वेश्चन आ सकता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आया तो वो इस तरीके का आएगा कि इस GDP a correct index of welfare comment, या फिर तो यहाँ पे बेटा थोड़ा सा कंक्लूड करते हैं क्लास को। GDP का हमने टॉपिक किया आज from the unit national income and related aggregates. इस पे बेटा डायरेक्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके का आ सकता है, अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आया तो, that is GDP a correct index of welfare, correct index of welfare comment, ठीक है, ये आ सकता है सिक्स मार्क्स में, ठीक है, जिसमें आपको सारे पॉइंट्स लिखने होंगे। दूसरा बेटा आपको ऐसे बोल सकते हैं, explain externalities, externalities as a effect of welfare और GDP, ठीक है। तो एक्सटर्नैलिटीज का पॉइंट आपको अलग से पूछा जा सकता है इसमें, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज का पॉइंट्स अलग से पूछा जा सकता है। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज का पॉइंट अलग से पूछा जाता है कई बार क्वेश्चंस में, ठीक है। और बेटा एक्सटर्नैलिटीज से रिलेटेड सिंपल क्वेश्चन भी आ सकता है, what do you mean by externalities and explain the types of externality, या एक्सप्लेन द पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी, या एक्सप्लेन द नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी। ये थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चन कई बार CBSE बोर्ड में आ जाते हैं, और ये वाला सिक्स मार्क का, ठीक है। तो ये शॉर्ट टाइप, ये लॉन्ग टाइप। और जो हमने जितने भी हॉट क्वेश्चन डिस्कस करे ना कि इसका इफेक्ट अगर मान लो टोबैको बैन हो गया तो इसका इफेक्ट GDP पे क्या पड़ेगा और वेलफेयर पे क्या पड़ेगा, अगर गवर्नमेंट योगा को प्रमोट कर रही है लोगों में तो उसका इफेक्ट GDP के ऊपर या वेलफेयर के ऊपर क्या पड़ने वाला है, या वर्ल्ड बैंक की स्टेटमेंट ये दे रखी है तो बताओ, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन बेटा आपके थ्री या फोर मार्क्स में एक्सपेक्टेड है CBSE बोर्ड में, हॉट क्वेश्चन के अंडर ये काउंट होते हैं। तो आई होप गाइज आपको मैंने अच्छे से ये कॉन्सेप्ट समझाया है, आपको समझ में आया होगा। अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमारी जो टीम है वो डेफिनेटली आपको रिप्लाई करेगी एज सून एज पॉसिबल। और इसके जो नोट्स है वो हम आपको अवेलेबल करा देंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। Link is in the description. Moreover इस यूनिट से रिलेटेड हम प्रैक्टिकल वीडियो भी रिकॉर्ड कर चुके हैं जिसमें हमने तीनों मेथड्स डिस्कस करे हैं, that is value added method, income method and expenditure method of calculating national income. तो उसमें हमने सारे न्यूमेरिकल्स की वीडियो बना रखी है कि आपको इस यूनिट के न्यूमेरिकल्स कैसे करने हैं। इस यूनिट के न्यूमेरिकल बेटा सिक्स मार्क्स का जरूर आता है CBSE बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो आप जल्दी से जाइए उस वीडियो को भी देख लीजिए, हमारी ढाई घंटे की वो वीडियो है, लेकिन उस ढाई घंटे में आपका हर एक टिपिकल पॉइंट तक हमने कवर अप कर रखा है और तीनों मेथड से कैसे National Income कैलकुलेट करनी है उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। अपार्ट फ्रॉम दैट उसमें GDP डिफ्लेटर का भी कॉन्सेप्ट कवर्ड अप है, ठीक है। GDP डिफ्लेटर भी एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो सकता है उससे रिलेटेड भी, तो हमने वो भी वहां पे कवर अप कर रखा है। तो आप जल्दी से जाके हमारी वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आई होप आपको हमारी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा बेटा। और अगर आपको कोई भी डाउट है आप पूछ लीजिए, हम कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली रिप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर इजाज़त चाहती हूँ वीडियो को एंड करने का, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and keep studying. जय श्री श्याम।